ये देखिए यहाँ पे ये जो आइकन आपको न्यू आइटम्स वाला नज़र आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करें, ये सीक्वेंस वाले बटन पे क्लिक कर दें। नहीं तो शॉर्ट की है सीक्वेंस बनाने की, कंट्रोल एन, कंट्रोल एन अपने कीबोर्ड पे प्रेस करें तो आपके पास ऑप्शन आ जाएगा न्यू सीक्वेंस की सेटिंग्स वाला। मैं डायरेक्ट आपको यहाँ पे लेके जाता हूँ सेटिंग्स में। वीडियो एडिटिंग शुरू करने से पहले आपको इन सीक्वेंस का पता होना चाहिए कि कैसे बनते हैं, क्या चीज़ होती है। ये जो एडिटिंग मोड है हमने इसको डी एस एल आर पे ही रखना है अगर हम कर रहे हैं, अ, यूट्यूब के लिए, ठीक है। यूट्यूब वाला फ्रेम होता है नाइनटीन ट्वेंटी टू टेन एटी, ठीक है, नाइनटीन ट्वेंटी टू टेन एटी ये किया और यहाँ पे सीक्वेंस का नेम, नाम दे दिया हमने यूट्यूब सीक्वेंस, ठीक है, यूट्यूब सीक्वेंस हमने इसको नाम दे दिया और क्लिक कर दिया। तो यूट्यूब की वीडियोस के लिए आ चुका है हमारे पास एक सीक्वेंस। इसको हम कीप पे रख के सिलेक्ट कर लेंगे तो ये अब आप इसको एडिट करना शुरू कर दें यूट्यूब के लिए। अब मैं बताता हूँ आपको टिकटॉक के लिए कौन सी सेटिंग्स शुरू करनी है आपने। तो कंट्रोल एन प्रेस करेंगे आप अपने कीबोर्ड पे, सेटिंग्स पे जाएंगे, यहाँ पे हम रखेंगे इसको कस्टम, ठीक है, कस्टम पे रख के। अब जनाब अगर आपको नहीं पता या आपको याद नहीं रहती कि टिकटॉक की सेटिंग्स कौन सी हैं या इंस्टाग्राम की सेटिंग्स कौन सी हैं वीडियो साइज़ की, तो आप जाएं सिंपली गूगल पे। ये लॉन्ग टर्म प्लान मैं आपको बता रहा हूँ। गूगल पे जाना है और लिखना है जाके टिकटॉक वीडियो साइज़। हालिया आप इतना ही लिख देंगे ना गूगल पे तो आपको ये यहाँ पे आ जाएगा टेन एटी और उसके बाद नाइनटीन ट्वेंटी। मतलब आपने टेन एटी पहले टाइप करना है, यहाँ से इसे कंट्रोल सी करें और वापस जाएं अपने सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे, यहाँ पे इसे रखें कस्टम। क्या उसने गूगल ने कहा था टेन एटी और यहाँ पे उसने बताया था नाइनटीन ट्वेंटी। यहाँ पे ये रख देना है और बाकी की सारी सेटिंग्स इस तरह से ही रहने देनी है। और यहाँ पे आप लिख दें बेशक टिकटॉक सीक्वेंस, ठीक है। तो अब हम इसको क्लिक कर दिया तो ये देखिए हमारे पास टिकटॉक वाला फ्रेम आ चुका है, ठीक है। कीप एग्जिस्ट सेटिंग्स पे रखेंगे तो आपका वही वाला फ्रेम आएगा। तो अगर आपकी लैंडस्केप वीडियो बनी थी आप इसको खींच के इस तरह से वर्टिकल कर सकते हैं। ये मैं आपको सारा कुछ बाद में समझाऊंगा। फिल वक्त आप इस वक्त फ्रेम समझें कि आपके पास टिकटॉक वाला, यूट्यूब वाला, और यहाँ पे मैं आपको दो फ्रेम्स और भी बताऊंगा, टिकटॉक वाला और इंस्टाग्राम वाला, और फेसबुक का एक और भी होता है वन बाय वन वाला, ठीक है। और अब जनाब बारी आती है इंस्टाग्राम के सीक्वेंस की, तो हम कंट्रोल एन प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड पे, सेटिंग्स में जाएंगे, एडिटिंग मोड है जो इसका कर देंगे हम, अ, कस्टम। कस्टम के बाद ये जो फ्रेम है यहाँ पे फ्रेम साइज यहाँ पे हम सबसे पहले करेंगे टेन एटी और यहाँ पे हम प्रेस कर देंगे थर्टीन फिफ्टी और यहाँ पे हम प्रेस करेंगे इंस्टा सीक्वेंस, ठीक है। हर सीक्वेंस को हम नाम दे देंगे तो हमें याद रहेगी हर चीज़, हर चीज़ का पता होगा। और यहाँ पे क्लिक ओके कर देंगे तो ये देखिए जनाब अब आपके पास आ चुका है इंस्टाग्राम का वीडियो साइज, ठीक है।
अब रह जाता है वन बाय वन जो फेसबुक पे अक्सर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। ये फेसबुक पे भी होता है और यूट्यूब पे भी अक्सर देखने को मिलता है। तो हम कंट्रोल एन प्रेस करेंगे, सेटिंग्स में जाएंगे, ये एडिटिंग मोड है जो स्क्रॉल अप करेंगे जब, तो ये देखिए कस्टम है जो हम इसे सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे हॉरिजेंटली हम इसे टाइप करेंगे टेन एटी और आगे वर्टिकली भी टेन एटी, ठीक है। और यहाँ पे सीक्वेंस नेम हम इसको दे देंगे वन एक्स वन, ठीक है। और इसकी एक्सपेक्ट रेशो ये देखें वन बाय वन ही है और इसको ओके कर देंगे हम। तो अब ये देखें हमारे पास आ चुका है वन बाय वन एस्पेक्ट रेशो वाला वीडियो, ठीक है। इसको अपनी मर्जी से यहाँ से एडजस्ट करें। और अब आपको videoediting करने से पहले पता होना चाहिए कि आपने इसको यूट्यूब पे करना है, टिकटॉक पे करना है, इंस्टाग्राम पे करना है, या फिर इसका वन बाय वन वाला फ्रेम रख के इसको फेसबुक पे आप लोगों ने अपलोड करना है। ये वाला फ्रेम आप लोगों ने बहुत ज़्यादा देखा हुआ होगा और अगर आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो अब आप लोग नोट करना शुरू कर दो, अब आप लोगों को नज़र आना शुरू हो जाएगा, ये फ्रेम भी वीडियो अपलोड होती है इस पर। तो जनाब ये देखें, ये डिफरेंट मोबाइल डिवाइसेस की एक्सपेक्ट रेशोज़ हैं, ये यूट्यूब के लिए, ये फेसबुक के लिए, जो कुछ भी होता है। ये स्क्वायर बॉक्स है फेसबुक के लिए, पोस्ट के लिए, आईजी के लिए, ठीक है। ये वाला भी, ये वाला वर्टिकली सिर्फ फेसबुक के लिए, ये वाला फुल वर्टिकली है। ये अब आप लोगों को पता होने चाहिए। अगर आपको ये चीज़ नहीं मिलती, भूल जाते हैं आप, तो जाके सीधा लिखें video sizes of social media या वीडियो साइज़ ऑफ टिकटॉक या वीडियो साइज़ ऑफ फेसबुक, तो आपको वहाँ पे मिल जाएंगे और वहाँ से आप देख के अपनी सेटिंग्स में जाके अप्लाई करें जनाब, फिर आप उसको एडिट करना शुरू कर दें। अब videoediting शुरू करने से पहले ज़रूरी चीज़ें जितनी भी थी आप लोगों को समझ आ चुकी है। अगर नहीं आई तो जल्दी से जाओ, इनको अप्लाई करो, प्रैक्टिस करो इन पर खुद, तब आप लोगों को जल्दी समझ आएगी। अब अगली वीडियो है जो उस पर हम videoediting करना शुरू कर देंगे, बेशक टिकटॉक की हो, इंस्टाग्राम की हो, यूट्यूब की हो, हमने videoediting शुरू कर देनी है वहाँ पे। लेकिन मैं आप लोगों को फिर कहूँगा, अगर आपने कोई चीज़ मिस कर दी है या आप लोग कोई चीज़ भूल गए हो तो जल्दी से जाओ, प्रैक्टिस करो, समझो वो चीज़, वो ज़रूरी चीज़ें थी इसलिए कवर कर रहा हूँ, वरना फालतू चीज़ मैं इस कोर्स में कुछ भी ऐड नहीं करने वाला। जो चीज़ आपके काम की होगी, ज़रूरी होगी, मैं वही चीज़ ऐड करूँगा।